नमस्कार दोस्तों, sanskar ki baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा माघ मास महात्म का तेरहवां अध्याय। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। दोस्तों, कथा को पूरी सुने भी अधूरी मत सुने, तभी आपको माघ मास स्नान का और माघ मास महात्म सुनने का पूर्ण फल प्राप्त होगा। कथा को पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में ओम नमो नारायणाय लिखकर कमेंट करें। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मित्रों और रिश्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि जब आप शेयर करेंगे तो उनके कथा सुनने से भी आपको कथा का पुण्य जरूर मिलेगा। दोस्तों, माघ मास में श्रीमद् भागवत गीता के एक अध्याय को कम से कम जरूर सुने। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। दोस्तों, जब कुंडल को नरक में डाला गया और विकुंडल को स्वर्ग में, तब विकुंडल ने यमराज से पूछा कि हम दोनों भाइयों ने एक से कर्म किए, फिर मुझे स्वर्ग और मेरे भाई को नरक क्यों? तब यमदूत ने कहा कि एक बार तुम्हारी मित्रता सुमित्र नाम के ब्राह्मण से हो गई और तुमने दो बार माघ मास में उसके साथ यमुना जी में स्नान किया। पहली बार स्नान करने से तुम्हारे सभी पापों का नाश हो गया और दूसरी के स्नान से तुमको स्वर्ग प्राप्त हुआ। दोस्तों, कथा में बताया गया है कि सज्जन पुरुषों के साथ सात पग चलने से जो मित्रता हो जाती है वह कल्याणकारी होती है। तब विकुंडल यमदूत से पूछता है कि कौन से वे कर्म हैं जो मनुष्य को यमलोक को प्राप्त नहीं होते। तब यमदूत कहता है, गंगा जी में स्नान करने से, दान करने से, तुलसी वृक्ष रोपण करने से, छतरी, जूते, धन, जल, शैया दान करने से मनुष्य नरक में नहीं जाता। दान देने वाले मनुष्य को यम की यातना नहीं देखनी पड़ती, वह दीर्घ आयु और धनी होता है। शालिग्राम के पूजन से भी मनुष्य नरक में नहीं जाता। तेरहवां अध्याय। बोलो विष्णु भगवान की जय।
विकुंडल कहने लगे कि तुम्हारे वचनों से मेरा चित्त अति प्रसन्न हुआ, क्योंकि सज्जनों के वचन सदैव गंगा जल के सदृश पापों का नाश करने वाले होते हैं। उपकार करना तथा सज्जनों का स्वभाव ही होता है। जैसे अमृत मंडल चंद्रमा को भी ठंडा कर देता है। अब कृपा करके यह भी बतलाइए कि किस प्रकार मेरे भाई का भी नरक से उद्धार हो सकता है। तब दूत कुछ देर ज्ञान दृष्टि से विचार कर मित्रता रूपी रस्से से बंधा हुआ बोला कि हे वैश्य, यदि तुम अपने भाई के लिए स्वर्ग की कामना करते हो तो जल्दी अपने आठ जन्म के पुण्य फल को उसके निमित्त अर्पण कर दो। तब विकुंडल ने कहा कि हे दूत, वह पुण्य क्या है और मैंने कौन से जन्म में और कैसे क्या किया, सो सब बतलाओ, फिर मैं अपना पुण्य अपने भाई को दे दूंगा। दूत कहने लगा कि हे वैश्य, सुनो, मैं तुम्हारे पुण्य की सब कथा कहता हूँ। पूर्व समय में मधुवन में शालकी नाम का एक ऋषि था। वह बड़ा तपेश्वरी, ब्रह्मा के समान तेज वाला, नवग्रह की तरह उसकी स्त्री रेवती के नौ पुत्र थे, जिनके नाम ध्रुव, राशि, बुध, तार, ज्योतिमान थे। इन पांचों ने गृहस्थ आश्रम धारण किया तथा निर्मोह, जितमाए, ध्याननिष्ठ और गुना तक यह चारों संन्यास ग्रहण कर वन में रहने लगे। यह शिखा सूत्र से रहित पत्थर और सोने को समान समझते थे। जो कोई अच्छा या बुरा उनको अन्न देता वही खा लेते और कोई कैसा ही कपड़ा दे देता था उनको ही पहन लेते थे। सदैव ब्रह्म के ही ध्यान में लगे रहते। इन चारों ने व्रत, शीत निद्रा और आहार सबको जीत लिया। बस चर अचर को विष्णु रूप समझते हुए मौन धारण करके संसार में विचरते रहते थे। ये चारों महात्मा तुम्हारे घर आए। तब तुमने मध्याह्न के समय भूखे प्यासे इनको आंगन में देखा तो तुमने गदगद कंठ से आंखों में आंसू भरकर इनको नमस्कार करके बड़ा आदर सत्कार किया।
इनके चरणों को धोकर बड़े प्रेम से तुम इनसे कहने लगे कि आज मेरे अहो भाग्य हैं, आज मेरा जन्म सफल हुआ, मुझ पर भगवान प्रसन्न हुए, मैं सनात हुआ, मेरे माता पिता पत्नी पुत्र गो आदि सभी धन्य हैं जो आज मैंने हरि के सदृश आपके दर्शन किए। सो हे वैश्य, इस प्रकार तुमने श्रद्धा से उनका पूजन किया और चरण धोकर जल को मस्तक से लगाया। फिर विधि पूर्वक पूजन करके तुमने इन सन्यासियों को भोजन कराया। इन सन्यासियों ने भोजन करके रात को तुम्हारे घर में विश्राम किया और ब्रह्म के ध्यान में लीन हो गए। इन सन्यासियों के सत्कार से जो पुण्य तुमको मिला सो मैं भी कहने में असमर्थ हूँ, क्योंकि सब भूतों में प्राणी श्रेष्ठ हैं। प्राणियों में बुद्धि वाले, बुद्धि वालों में मनुष्य, मनुष्यों में ब्राह्मण, विद्वानों में पुण्य आत्मा और पुण्य आत्माओं में ब्रह्म ज्ञानी सर्वश्रेष्ठ हैं। ऐसी ही संगति से बड़े बड़े पाप नष्ट हो जाते हैं। यह पुण्य तुमने आठवें जन्म में किया था। सो यदि तुम अपने भाई को नरक से मुक्त कराना चाहते हो तो यह पुण्य दे दो। सो दूत के ऐसे वचन सुनकर उसने प्रसन्न चित्त से अपना पुण्य अपने भाई कुंडल को दे दिया और वह नरक से मुक्त हो गया और दोनों भाई देवताओं से पूजित किए गए। तब दूत अपने स्थान को चला गया। इस प्रकार वैश्य के पुत्र विकुंड अपना पुण्य देकर अपने भाई को नरक की यातना से छुड़वाया। सो हे राजन, जो कोई इस इतिहास को पढ़ता या सुनता है वह हजार गोदान का फल प्राप्त करता है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.